अमने कुम आपरी बन तो कैसे आप सब लोग मेलाई हूं आप लोग लाजी बहुत अमेजिंग बहुत दिलिशस काल अभुना चिकन की रेसिपी तो चलिए इसको देख लेते हैं कि एक पंता कैसे है तो सबसे पहले में एक पैन लेना है उसके अंदर में डालोंग जैसे कि अधा चमच जीरा इसमें मैंने चेशे साथ सोखी लायर मिर्ची डाल ली है और डालना है मैंने इसके अंदर दो बड़े चमच साबु धनिया बस सारी चीज़ी डाल के इसको ड्रायर रोस्ट करके इसको अच्छी सी खुश्बू आनी चाहिए जब तक हम इसको ड्रायर रो हमने चार बली प्यास को साथ हो थैज़ी तरह बड़े चाहब कर लेना है तो अब त्योस ईस डीक हैनि मील्च ये और चीज़ी गुल्स क्रहना है वह दो ए बड़न जम प्याइस में ऊवर्य है चीज़ी से गुल्स ब्राउन बं प्यावन अशे से प्यास को सधाश निवाय करना है प्यास के साथ मिक्स कर लेना है और फोड़ा सा घंग जा लेंगे 1 टेपे-आप जिंजर गार्लिक पेस्ट और फिर जालेंगे जो विए अपने सारे मसाले की जिर्व में ड्राय रोस्ट चैटें पाउडर हम इसके अंदर जालेंगे शाल्ट में एक चमबच नमक जाला है आप अपने जाए का मुताबब कितना भी डाल सकते हैं और अब अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है और पकाएंगे अब एक लावज के आधि को डालाँगे एक तैबस्पून ड्रेट चिली पाउडर और अच्छे तरीद से करेंगे मिक्स और फिर हम इसके जालेंगे आदी गटोरी दः को मैंने अच्छे तरिके से फेट लिया है और दः को डालने के बाद इसको अच्छे तरिके करेंगे अपने दः दः में चिकन कोraf दो को पानी डालेंगे और डालने के बाद हम इसको अच्छे तरीके से जब तक पकाएंगे जब तक हमारा चिकन है वो गल ना जाए बस अब मैं इसको कवर कर दूँगी और इसको पकाऊंगी तो अब मैं पांच मिनक बाद इसको खोल के देखती हूं तो आप लोग देख सकते हैं मैं अच्छे तरीके से जब तक हमारा चिकन पक जाए फिर हमने इसको खोल करके भूनना है हाई फ्लेम कर देनी है और इसको भूनेंगे अब इसको जो कलर है वो ब्लैक हो जाएगा तो आपने इसको बहुत अच्छे तरीके से भूनते रहना है हाई फ्लेम पे तो बस मैं इसके अंदर डालूँगी अब खूप सारा फ्रेश कोरियंडर और इसको भूनते रहेंगे इसको आपने भूनने का तरीका है वो हाई फ्लेम पे भूनेंगे जब इसका जो कलर है वो चेंज होगा यह बहुत अच्छा लगता है खाने में और आप इसके अंदर अद्रक भी डाल सकते हैं मिर्ची भी डाल सकते हैं यह बहुत अच्छा लगता है खाने में आप लोग बहुत अच्छा लगता है आप लोग इसको रोटी पराथा और नान के साथ आप इसको इन्जॉय करें तो बस यह बनके हो चुका है बिल्कुल रडी वे इसकी प्लेटिंग करते हैं तो मैंने बोल लेना है उसके अंदर इसको सर्फ करना है यह बहुत अच्छा लगता है आप अपनी तो पुर्णी मलाय यह उसका है अप स्वीदियूं यह आप चावल के साथ भीखा सकते हैं यह बहुत अच्छा लगता है तो बस अब हम अदूब डलेंगें अपनी मलाई मैं अच्छा अच्छाए हैं अब कम क्यों नाय डाली यह आप चाहिए आप चाहे इसको अश सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूले और शेयर करें अपने फैमिली के साथ यह चलती हूं मिलती हूं एक नेक्स रेसिपी में अमेजिंग सी वीडियो के साथ अब तक आला हाफिस एंड टेक केर शाइब तक एंड俺v प्रहे प्राइब